शेर सिंह की वन टैप की कोशिश और ये वन टैप। मैं इस चीटर को बैन करा दूंगा, पक्का बैन करा दूंगा, इसको बैन करा दूंगा। ओ हो हो, Gates, Bill Gates, great Bill Gates, बिल्कुल लाइक। हाँ तो भाई लोग, आज का वीडियो होने वाला है बिल्कुल ओपी, क्योंकि आज भारत की आन बान शान कहे जाने वाले शेर सिंह का मुकाबला होने वाला है पाकिस्तान की गांठ कहे जाने वाले गीदड़ खान से। तो देखते हैं कौन जीतेगा इस मैच को। ये शेर सिंह का वार और ये पंद्रह पंद्रह के बहुत सारे डैमेजेस दिए हैं, तो ये क्या गीदड़ खान इन डैमेजेस को सह पाएंगे या फिर से भारत की आन बान शान शेर सिंह जीत जाएंगे इस मैच को। और ये वन टैप के साथ और हेडशॉट के साथ ये भारत की आन बान शान शेर सिंह ने मैच जीत लिया है। और ये गीदड़ खान देखते हैं छुपे हुए, और ये गीदड़ खान ने छुप के वार कर, करने की पुरानी पाकिस्तान की पुरानी कोशिशें नाकाम कर रहे हैं भारत की आन बान शान। और ये ग्लू बॉल, दो ग्लू बॉल दाग दी हैं और भारत की आन बान शान नीचे कूदते हुए, यानी कि शेर सिंह नीचे कूदते हुए, और ये शेर सिंह ऊपर ग्लू बॉल्स दाग रहे हैं ताकि गीदड़ खान नीचे कूद ना पाएँ और ऊपर ही मर जाएं। तो ये गीदड़ खान भी बहुत चूतिया प्लेयर लग रहे हैं हमको, क्योंकि गीदड़ खान बिल्कुल नूबड़ों वाली हरकतें कर रहे हैं। क्या आप इंडिया जीतेगा या पाकिस्तान जीतेगा, ये आप सभी को लोग नीचे मुझे कमेंट करो। और ये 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 one tap one tap one tap, ये <laughs> ये तो पाकिस्तान की गांड का है, या तो ये तो फिर अपने आप ही हार चुके हैं मैच। और ये हमारा आ चुका है तीसरा राउंड, हो चुका है तीसरा राउंड स्टार्ट। और ये से गीदड़ खान बहुत ही छुप छुप के गेम प्लेस कर रहे हैं और वही पाकिस्तान वाली पुरानी हरकतें कर रहे हैं गीदड़ खान। और ये शेर सिंह के ऊपर नेट करते हुए, ये देखो भाई, ये कौन करता है वन वर्सेस वन में नेट, ये बिल्कुल मतलब गीदड़ों वाली हरकतें कर रहे हैं गीदड़ खान। और ये शेर सिंह छुपे हुए ग्लू बॉल्स के पीछे, तो मतलब बिल्कुल ही आ, बिल्कुल ही मतलब अच्छे से गेम प्लेस करने की कोशिश कर रहे हैं गीदड़ और शेर सिंह। तो वहीं गीदड़ खान बिल्कुल छुप छुप के गेम प्लेस को अंजाम देना चाहते हैं और वो बिल्कुल पाकिस्तान चीन और पाकिस्तान चीन और अपनी देश की हरकतों से की तरह ही इस गेम को जीतना चाहते हैं। और ये शेर सिंह ने मैच को जीत लिया है और ये गीदड़ खान फिर से मैच को हारते हुए, और ये हो चुका है चौथा राउंड स्टार। और गीदड़ खान बिल्कुल छुप छुप के गेम कर रहे हैं, ये बिल्कुल ही गलत हो रहा है। गीदड़ खान आपको हम बैन करा देंगे। और ये गीदड़ खान आते हुए, और ये शेर सिंह की हो भी होगी वन टाइप की कोशिश। और ये गीदड़ खान कैसा सड़ा सा ग्लू बॉल लगा रहे हैं, गीदड़ खान के पास पैसे भी नहीं है ग्लू बॉल खरीदने के लिए, बिल्कुल नूब लग रहे हैं मुझे गीदड़ खान। और ये ओ माय गॉड, ये ओ हो हो, देखा वन टैप पड़ गया शेर सिंह का। और ये हो चुका है पाँचवा राउंड स्टार्ट। तो अब देखेंगे हम लोग क्या पाँचवें, अरे ये फिर से ये छुप के क्या नूबड़ों वाली हरकतें कर रहे हो पाकिस्तानी, हम तुमको ऊपर खेल केस कर देगा हबीबी यला हुली, यानी कि मतलब मुझे खुद ही नहीं पता। तो ओम से ओम चलाना चाहते हैं हमारे भारत की आन बान शान शेर सिंह, और वहीं गीदड़ खान यहाँ से निकल के वो वहाँ पे जाके छिप चुके। ये गीदड़ खान बिल्कुल छुपन छुपा, और ये नेट कर रहे हैं यार, वन वर्सेस वन में कौन नेट करता है गीदड़ खान, मुझे मिल जा तू, मिल जा तू, मैं तेरा खून कर दूंगा गीदड़ खान।
गीदड़ खान का मैं खून करना चाहता हूँ, पर क्या करूँ, गीदड़ खान मुझे मिल नहीं रहे। और ये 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 ये, ओहो, बड़ा ही बुरा डैमेज देता हुआ दिया है गीदड़ खान। फिर भी भारत की आन ने फिर से मैच को जीत लिया है, यानी कि शेर सिंह ने फिर से मैच को जीत लिया। शेर सिंह इस बार लग रहा है टिग्गे पे चढ़े हुए हैं और देख देख रहे हैं अपनी ओम वाली ए डब्ल्यू एम से। वैसे तो गीदड़ खान के पास ए डब्ल्यू एम नहीं होगी क्योंकि पाकिस्तानियों के पास इतने पैसे हो नहीं सकते। तो ए डब्ल्यू एम से देख रहे हैं कि कहीं गीदड़ खान फिर से छुपन छुपाई ना खेले। गीदड़ खान बिल्कुल ही छुपन छुपाई वाला गेम प्ले कर रहे हैं, बहुत ही गलत बात है ये, क्योंकि वन वर्सेस वन अगर आप खेल रहे हो तो छुपन छुपाई नहीं करी जाती उसमें। और ये शेर सिंह का ग्लू बॉल और ये फिर से एक और ग्लू बॉल, ये गीदड़ खान की दो ग्लू बॉल्स और ये ओ my God, गीदड़ खान ने शेर सिंह को हरा दिया है एक मैच में पाँच वर्सेस वन से, पाँच एक से। फिर भी शेर सिंह आगे और गीदड़ खान के लिए हो चुकी हैं मुश्किलें खड़ी, क्योंकि उन्हें अब जीतना होगा चार मैच लगातार, तभी वो आ पाएंगे शेर सिंह के बराबर। और ये शेर सिंह को फिर से पीछे से मारते हुए, शेर सिंह को बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम्स का फेस करना पड़ रहा है, क्योंकि गीदड़ खान छुपन छुपाई के वाले हरकतें कर रहे हैं और ये बहुत ही बुरी हरकतें। और ये थोड़ा सा ही वो बचा हुआ है हेल्थ उनकी, और ये अपने आप को पैक करते हुए और वहाँ से निकल के निकल लिया है शेर सिंह। अब देखते हैं इस मैच को कौन जीतेगा। और ये गीदड़ खान को उन्होंने वहीं पे फंसाए रखने की कोशिश की। ओह my God, बिल्कुल कम हेल्थ से मैच को जीत लिया है शेर सिंह ने। <coughs> सॉरी गाइस, थोड़ी सी खांसी आ गई, कोरोना नहीं मुझे। और ये हो चुका है सातवां राउंड स्टार्ट और शेर सिंह को फिर से पड़ी हैं दो गोलियां, वो भी फिर से पिछवा पीछे से बिल्कुल मतलब छुपन छुपाई वाला गेम प्ले कर रहे हैं, बिल्कुल ही का क्या कहें इनको, गीदड़ खान कहें या फिर इन्हें पूरा गीदड़ ही कह दें। और फिर से छुप गए हैं गीदड़ खान। अब शेर सिंह थोड़ा सा अंदर आते हुए, बैक लेते हुए, कवर बनाते हुए अपने लिए और मैडी मैडीज भरते हुए। अबे यार, ये गीदड़ खान पिछवाड़े, भाई गीदड़ खान मुझे मिल जा तू, मैं तेरा तेरे ऊपर केस करूँगा, पहले दस बारह केस ठोकूंगा फिर। शेर सिंह इस मैच को जीतिए ताकि भारत की आन बान शान बरकरार रहे और छः तीन से हम ये मैच जीत जाएं। और ये चल चुका है, सातवां राउंड स्टार्ट हो चुका है और भारत तो फिर भी आज इस समय बहुत ही मजबूत स्थिति में छः दो से आगे, बिल्कुल क्रिकेट वाला हाल हो चुका है, वर्ल्ड कप वाला, <laughs> जैसे पाकिस्तानी रो रो के आ, मौका मौका करते हैं फिर भी कुछ हो नहीं पाता। तो भारत की आन बान शान का मैच चलता हुआ पाकिस्तान की गांड से। तो गाइस अगर वीडियो अच्छा लग रहा है तो लाइक कर देना, और हमारा अगला वीडियो होगा RAISTAR VS AJJUBHAI, तो उस वीडियो को भी आप ज़रूर जाके चैनल में सर्च कर लो, और अगर अभी सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लो। और ये बहुत ही गंदा डैमेज देते हुए गीदड़ खान और भारत की शान शेर सिंह को ये मैच हारना पड़ गया। और ये हो चुका है दसवां राउंड स्टार्ट। और अब देखते हैं होगा क्या निर्णायक, हम ये मैच होगा निर्णायक या फिर कादर खान, या यूँ कहें सॉरी सॉरी कादर खान तो बहुत अच्छे एक्टर थे, नहीं गीदड़ खान करेंगे हमारी बराबरी, शेर सिंह की बराबरी, या फिर फिर से हार जाएंगे।
और बहुत ही अच्छी ग्लू ओपी ग्लू बॉल डालते हुए कादर खान और शेर सिंह को लग रहा है थोड़ी सी हो रही है प्रॉब्लम। और ये फिर से शेर सिंह ने वन टैप की कोशिश पर नाकाम, और ये घर में जाने की कोशिश और घर से बाहर निकलते हुए, और ये वन टैप की फिर से कोशिश। ओहो, बहुत सारे वन टैप्स बर्बाद बेकार हो रहे हैं। ग्लू बॉल्स पे ग्लू बॉल्स दागी जा रहे हैं, ओपी ग्लू बॉल्स। और ये कादर खान का भी वन टैप, और ये बच गया थोड़ा सा। और ये ये बहुत ही गंदी ग्लू बॉल डाली थी उन्होंने। ओहो, और ये बहुत ही बहुत ही तगड़ा मैच चलता हुआ, जोर शोर से फाइट के सीन्स लिए जा रहे हैं, वन टैप्स पे वन टैप्स मारे जा रहे हैं। ओहो, ये पड़ चुका है हेडशॉट और ये जीत गए हमारे कौन, शेर सिंह। तो अगर वीडियो अच्छी लगी तो गाइस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना Psycho Players को, और तो मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you guys.